नमस्कार दोस्तों, तो देखिए हमें कैसे पता चलेगा कि यह हमारा बोर जो है चालू कंडीशन में है या खराब कंडीशन में या फिर बंद कंडीशन में जो भी है तो उसके लिए मैंने यह डाइग्नोस्टिक कार्ड लगाया है ठीक है तो यह बग रीडर कार्ड है इसे भी बोलते हैं आप diagnostic card बोल सकते हैं तो इस पर कैसे पता चलता है तो mainly क्या होता पहले में जर्नली बता देता हूं यहाँ पर numbering change होती है 4 digit और यहाँ पर lie 8 जलती हो कुछ blink होती है तो कैसे पता चलता है मतलब जब यहाँ पर numbering आए और 4, 5 या 6, 7 बार numbering continue change हो तो समझ लीजिएगा कि board में display आ चुका है ठीक है और अगर यहाँ पर 00 आ रहा है या फिर कुछ अलग आ रहा है या बारवार numbering change नहीं हो रही तो समझ जाईए इसमें कुछ fault है तो अभी मैं इसको चालू करके देखता हूं तो यहाँ पर यह देखी आपका यह होता है हमारा front panel तो यहाँ पर एक पीन यहाँ पर miss है यह यहाँ पर तो मतलब जो miss है उसके बगल वाली जो यह दोनों power की है उसके बगल में power LED है और just इसके नीचे जो power है उसके just नीचे reset की है उसके बगल में HDD की है तो मैं इन दोनों को यहाँ से touch करूँगा मतलब short करूँगा तो यहाँ पर देखते हैं हमारा यह क्या बताता है मैं इसको short करता हूं यह मैंने करा अब यह देखिए यहां पर ब्लिंकिंग चालू ही है यह देखिए यह ब्लिंक कर रहा है कंटीनू और फिर साथ आड़ बार करके यह रुप गया तो मतलब यह हमारा बोर्ट जो है यह है ओके कंडीशन में बिल्कुल चालू है फर्स क्लास है यहां पर में प्रोसेसर में हात लागा कर देखता हूं यह हीट होना चालू हो गया है मतलब यहां वर भी सप्लाई आ रही है तो ऐसे हम डाइग्नोश्टिक कार्ड से पता कर सकते हैं कि हमारा जो बोर्ट है वो चालू है या बंद है ठीक है थैंक यू फ्रेंड्स